हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए आज हम बनाते हैं कटहल का अचार। इसके लिए हमने एक कटहल लिया है। आपको जितना बनाना हो आप अपने हिसाब से ले लें और इसे कट करने से पहले आप हाथों को अच्छे से तेल लगा के ग्रीस कर लें, क्योंकि इसका जो दूध निकलता है वो हाथों में ऐसे चिपक जाता है जैसे कि कोई गोंद भी उतना नहीं चिपकेगा। देखिए इसका जो दूध होता है ना वो बिल्कुल इतना तेज चिपकता है कि हाथों से छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। हम क्या करेंगे, इसे कट करेंगे, तुरंत ही इसका जो दूध निकलेगा उसको हम पहले पेपर लेके अच्छे से इसे पोंछ लेंगे ताकि पूरा हमारे कटहल भर इसका दूध ना आए। ऐसे ही पहले इसे दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए ताकि सारा दूध इसका निकल जाए, नहीं तो आपके पूरे पीस में ये दूध जो है चिपचिपा सा लगा रहता है। आप इसे जितना बार कट करेंगे उतना बार इसमें से दूध जो है निकलता जाता है। उसे आप एक पेपर से पोंछते जाएं, नहीं तो ये पूरे कटहल की हर पीस में इसका दूध जो है लगा रहेगा। इसे हम अच्छे से पहले कट कर लेंगे। आप जितना छोटा या बड़ा पीस में कट करना चाहें उतना आप अपने हिसाब से कट कर सकते हैं। हमने थोड़ा बड़ा ही पीस को रखा है क्योंकि ये थोड़ा सूखने के बाद जो है छोटा हो जाता है। इसको अब छोटे-छोटे टुकड़ों में हम कट करेंगे। इसे आप छीलते वक्त बहुत ही सावधानी से छीलें क्योंकि ये बहुत ही सख्त होता है। आपको जिस चीज़ से छीलना आसान लगे उसे छीलें। हमने इसे पहले बड़े टुकड़ों को छोटे-छोटे टुकड़ों में कर लेंगे, फिर इसे चाकू की मदद से इसके छिलके को उतार लेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए छोटे-छोटे पीस करके हम इसे अब चाकू की मदद से इसका छिलका उतार लेंगे और बीच वाला जो हिस्सा होता है उसको हम थोड़ा-थोड़ा निकाल लेंगे क्योंकि ये अच्छा नहीं लगेगा खाने में। हम सब्जी बनाते हैं तो भी इस बीच वाले हिस्से को थोड़ा-थोड़ा काट कर अलग कर देते हैं क्योंकि वो सब्जी में भी अच्छा नहीं लगता है। देखिए हमने पीस को थोड़ा बड़ा रखा है, आप चाहे तो इसे और छोटा-छोटा भी रख सकते हैं आप अपने हिसाब से। हमारे चैनल पे आपको और बहुत सारे अचार की रेसिपी मिल जाएगी, जैसे आम का अचार और कटहल की सब्जी, उसे भी एक बार ज़रूर देखना। आम का अचार तो हमने कई बार बनाकर दिखाया है, एक बार उसे ज़रूर जाकर देख लेना अगर आपको अचार खाना पसंद हो तो। देखिए सारे कटहल को हमने कट कर लिया है। इसी तरीके से हमने ले लिया है दो आम, इसको भी हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिए हैं। ये क्या होता है कि कटहल में आम डालने से थोड़ा सा उसमें टेस्ट जो है खट्टा-खट्टा आने लगता है, इसलिए अच्छा लगता है।
आपको पसंद हो तो आप ज़रूर कटहल के अचार में आम को भी मिलाएं। और इसको अच्छे से धोकर हमने दो घंटे के लिए धूप में रखा है। देखिए, आप किसी कपड़े पे या पॉलीथीन पर इसको धूप में दो घंटे के लिए रख दीजिए। अब इसमें डालने के लिए हमने लिया है कुछ मसाले। आपको अचार वाले सारे मसाले ले लेना है और थोड़ा सा हींग भी लेना है और मेथी जो है कि थोड़ा कम लीजिए, नहीं तो आपका अचार जो है कड़वा लगने लगेगा। सभी मसाले को हम बारी बारी से भून लेंगे। अचार में जो पचफोरन पड़ता है वही सारे मसाले हैं। इन सभी मसालों को हमने दो दो मिनट तक इसे भून लिया है मीडियम फ्लेम पे। इसे सिर्फ इसकी नमी को हम निकालेंगे, ऐसा नहीं है कि इसे पूरा भूनकर इसका कलर चेंज कर दें। इसे थोड़ा थोड़ा ही भूनें, ये जले ना। हमने मसाले कुछ ज़्यादा लिया है क्योंकि हम दो अचार में इसको यूज करेंगे। आप इसमें अपने हिसाब से सिर्फ दो दो चम्मच सभी चीज़ों को ले लें और जो मेथी दाना है उसको सिर्फ एक ही चम्मच लें, क्योंकि मेथी दाना हम कम ही डालते हैं। मेथी दाना ज़्यादा डालने से अचार जो है अच्छा नहीं लगता है। देखिए, सभी चीज़ों को हमने सभी मसाले को भून लिया है और हींग भी साथ में रखा है। अब सभी मसाले को हम अच्छे से एक में मिला लेंगे और मिक्सी जार में डाल के इसको हम सिर्फ दो बार मिक्सी को चलाएंगे, दरदरा सा हमारा मसाला पीस जाएगा। आपको अगर बारीक पसंद हो तो आप बारीक इसे पीसें, लेकिन हमने सिर्फ दरदरा ही मसाला पीसा है क्योंकि अचार में दरदरा मसाला ही अच्छा लगता है। देखिए, मेथी को हमने थोड़ा सा महीन पीसा है, उसे हमने अलग रखा है क्योंकि मेथी जो है दरदरा रहेगी तो वो अच्छा नहीं लगेगी। मेथी दाने को अच्छे से पीस लीजिए। फिर सभी मसाले को मिला देंगे। देखिए, दो घंटा धूप में सुखाने के बाद हमारा अचार जो है सूख चुका है। इसको ज़्यादा देर तक ना सुखाएं, नहीं तो ये बिल्कुल सूख जाएगा तो ये अच्छे से खिलेगा नहीं फिर तेल मसाले में। इसको हम एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें मिलाएंगे अब सारे मसाले, जैसे कि ये हल्दी दो चम्मच हमने हल्दी मिलाया है और नमक नमक आप स्वाद अनुसार मिलाएं। और एक चीज़ का ध्यान रखें, आम के अचार में हम नमक ज़्यादा डालते हैं, लेकिन कटहल के अचार में हम नमक हिसाब से डालेंगे क्योंकि ये ज़्यादा नमक को अब्जॉर्ब नहीं करेगा। और लाल मिर्ची पाउडर हमने डाला है, आप लाल मिर्च को कूट कर भी डाल सकते हैं। अब हमने लिया है ये मसाला जो हमने पचफोरन वाला दरदरा सा पीस कर रखा था। अब हम इसमें डालेंगे तेल। तेल हमने ज़्यादा भी नहीं यूज किया है, सिर्फ हम तेल एक से डेढ़ सौ ग्राम यूज किए हैं। इतना में ही हमारा अचार बनके तैयार हो जाएगा। ना ही ज़्यादा तेल लगेगा आपका, ना ही ज़्यादा मसाला, और बहुत ही अच्छा अचार बनके तैयार हो जाएगा। सभी चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे से इसको मिक्स करेंगे।
अगर आपको मसाला थोड़ा कम लगे तो ऊपर से थोड़ा सा दो चम्मच और भी डाल सकते हैं। आप इसे मिक्स करने के बाद देख लीजिए, जैसा आप देखने में अच्छा लगे। अगर तेल थोड़ा कम लगे तो उसे भी थोड़ा सा डाल दीजिए और सभी चीज़ों को अच्छे से इसमें मिक्स कर लीजिए। और इसमें लहसुन हम कैसे डालेंगे, लहसुन को हम एक बहुत ही ख़ास ट्रिक से डाला है, उसे भी ज़रूर देखना। और लहसुन छीलने का भी ट्रिक हमारे चैनल पे है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं आप कैसे ज़्यादा लहसुन को उसका छिलका उतारने का बहुत ही आसान ट्रिक हमने बताया है। और अचार में इसी तरीके से आप लहसुन डालेंगी तो आपका अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। देखिए लहसुन को हमने दरदरा सा कूट कर इसको हमने धूप में रखा था दो घंटे के लिए। ये बिल्कुल सूखा सूखा सा हो गया है, इसमें थोड़ा भी पानी नहीं है। लहसुन को तुरंत आप कुचल कर डालेंगी तो उसमें लहसुन में बहुत ज़्यादा उसका पानी होता है, इसलिए इसे एक दो घंटे के लिए धूप में रख दीजिए। जब ये थोड़ा सूखा सूखा हो जाए तब इसे अचार में डालेंगी तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। देखिए हमारा अचार बिल्कुल बनके तैयार हो गया है, दो तीन दिन में खाने लायक हो जाएगा। अब इसे किसी कपड़े से या किसी चीज़ से ढक कर आप एक दिन तक धूप में रख दीजिए, फिर किसी टाइट से कंटेनर में भरकर आप रख सकती हैं और सालों तक ऐसे ही ख़राब नहीं होगा आपका अचार, बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।